इनकम टैक्स पढ़ने में प्रॉब्लम हो रही है, इधर उधर मत जाइए, सीधा हमारे पास आइए, Gagan Kapoor classes. Income tax में अगर आप यूट्यूब से पढ़ेंगे और आपको कोई अगर लिंकेज नहीं बन पाया तो ये सब्जेक्ट कॉम्प्लिकेटेड है, आपको और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा। तो इस सब्जेक्ट को पढ़ना है, ये मान के पढ़ना है कि थ्रू आउट योर लाइफ ये आपको हेल्प करेगा, इसलिए इसको सही से पढ़ना है, सीरियसली पढ़ना है। कहाँ से पढ़ना है? किसी भी अच्छे टीचर से आपने पढ़ना है। कोई नहीं मिल रहा तो हमारे पास आ जाइए, Gagan Kapoor क्लासेस, हम पढ़ाएँगे। सर इनकम टैक्स में सैलरी हेड है, बहुत लेंदी है, डिफिकल्ट नहीं है, बहुत लेंदी है, थोड़ा सा रिवीजन करते रहेंगे कंट्रोल में आ जाएगा। सैलरी के बाद दो और बड़े हेड हैं, एक का है बिजनेस इनकम पीजीबीपी और एक का नाम है कैपिटल गेन। तो पीजीबीपी हम कहते हैं कैपिटल गेन के बाद में पढ़ना, पहले कैपिटल गेन पढ़ लो। ये पीजीबीपी के कंपैरिजन में मुझे थोड़ा आसान लगता है, तो आज मैं आपके साथ कैपिटल गेन की बात करूँगा। कैपिटल गेन चैप्टर क्या कहता है? कैपिटल गेन चैप्टर कहता है कि किसी भी पर्सन के पास इनकम के क्या-क्या सोर्स होते हैं। या तो वो जॉब करता है तो सैलरी से इनकम कमा लेता है, अगर उसके पास कोई हाउस प्रॉपर्टी किराए पे दे दी तो रेंटल इनकम कमा लेता है, उसके लिए हाउस प्रॉपर्टी का हेड हो गया। हमारे सभी हेड में वो बहुत ही अच्छा और आसान हेड होता है। उसके बाद कोई पर्सन बिजनेस कर रहा है तो उसकी बिजनेस इनकम हो सकती है। अब ये हमारा कैपिटल गेन का एक हेड है, ये एक बड़ा ही यूनिक बात कहता है। आइए आराम से मैं आपको समझाता हूं ये क्या यूनिक बात कहता है। ये कहता है गगन, हम सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं इनकम टैक्स। इनकम का मतलब होता है रेवेन्यू इन नेचर। इनकम किसे बोलते हैं? जो चीज कंटिन्यूअसली हमें मिलती है उसे हम इनकम बोलते हैं। तो इनकम का जो रूल है वो ये कहता है कि जितनी भी रेवेन्यू रिसीट्स होती हैं वो हमेशा टैक्सेबल होती हैं। इनकम टैक्स एक्ट में रेवेन्यू रिसीट्स हमेशा टैक्सेबल होती हैं। रेवेन्यू मतलब जिनका रिकरिंग नेचर होता है, जैसे सैलरी रेगुलरली आ रही है, रेंट आपको हाउस प्रॉपर्टी से रेगुलरली आ रहा है, तो ये आपकी रेवेन्यू नेचर के आइटम्स होती हैं। तो revenue receipts are always taxable unless specifically exempt. अगर आपसे कोई व्यक्ति कहे कि आपको एक रेवेन्यू रिसीट मिल रही है, बताओ टैक्सेबल होगी या नहीं होगी, तो आप ये कह सकते हो सर हेड नहीं समझ में आ रहा, लेकिन ये टैक्सेबल जरूर होगी। जब तक कि गवर्नमेंट ये ना कह दे कि रेवेन्यू नेचर की रिसीट को हम एग्जेम्प्ट कर रहे हैं, वो हमेशा टैक्सेबल होती है।
इसी तरह से capital receipts are not taxable. Capital receipt का मतलब होता है वन टाइम पेमेंट। जब किसी को वन टाइम पेमेंट मिलती है तो उसको हम रेवेन्यू बोलते हैं, वो इनकम नहीं है। तो गवर्नमेंट कहती है रेवेन्यू का भी टैक्स नहीं होता, इनकम टैक्स होती है। तो इसलिए गवर्नमेंट ने कहा कि कैपिटल रिसीट्स टैक्सेबल नहीं होगी unless they are specifically made taxable. यानी कि अगर कोई वन टाइम पेमेंट आई है तो जब तक आपको लिखा हुआ ना मिल जाए कि ये टैक्सेबल होगी, वो टैक्सेबल नहीं होगी और उसे इनकम टैक्स में हम टैक्स नहीं करेंगे। कैपिटल गेन एक ऐसा चैप्टर है जिसमें कैपिटल रिसीट्स को गवर्नमेंट बताती है कि ये कैपिटल रिसीट्स आपकी टैक्सेबल होंगी। कहां पर? कैपिटल गेन के हेड में टैक्सेबल होंगी। Under this head law provides capital receipts which are specifically taxable. तो आपको समझ में आ गया, ये हेड कहता है कि जो वन टाइम पेमेंट्स आपको आती हैं और ये वन टाइम पेमेंट्स अगर हमने इस चैप्टर में लिख दी टैक्सेबल है तो वो टैक्सेबल होंगी, और अगर नहीं लिखी है तो वो आपकी टैक्सेबल नहीं होंगी। सर अब ये वन टाइम पेमेंट क्या होती है? हाउस प्रॉपर्टी को आपने किराए पे दिया तो रेंट रेगुलरली आ रहा है, लेकिन आपने अपने हाउस प्रॉपर्टी को किसी को सेल कर दिया तो वन टाइम पेमेंट आएगी, ये क्या कहलाएगी? कैपिटल रिसीट। क्या ये टैक्सेबल है? तो चैप्टर पढ़ना पड़ेगा। कितनी टैक्सेबल है इस चैप्टर में पता चलेगा। सर मेरे पास गोल्ड है, पैसे की जरूरत पड़ी, मैंने गोल्ड को सेल कर दिया, तो क्या वो गोल्ड सेल करने से जो पैसा मिला वो टैक्सेबल होगा? सर मेरे पास एक कार है, मैंने कार को सेल कर दिया, वन टाइम पेमेंट मिली, क्या वो टैक्सेबल होगी? सर मेरे पास आईफोन था, मैंने अपना आईफोन मार्केट में सेल कर दिया, पैसे ले लिए, अब उसका चाहे मैंने खर्चा किया या नया फोन लिया, मेरी मर्जी, तो क्या वो टैक्सेबल होगी? ये सब वन टाइम पेमेंट्स हैं, इन्हें हम कैपिटल रिसीट्स बोलते हैं और ये इस चैप्टर में डिस्कस की जाती है। अभी मैंने आपको जनरल मीनिंग बताया, और अगर मैं इसको जब लॉ की लैंग्वेज में डिफाइन करूंगा तो ये सारी की सारी जो आपकी प्रॉपर्टीज हैं इन्हें लॉ बोलता है Capital Assets. एक ब्रॉडर टर्म का यूज करता है, वो कहता है कैपिटल एसेट। अगर आपकी कैपिटल एसेट कोई आपने ट्रांसफर कर दी, ट्रांसफर का एक छोटा सा पार्ट है सेल, यानी ट्रांसफर कई तरीके से किया जा सकता है, तो गवर्नमेंट के लिए सिर्फ सेल नहीं, अगर और भी किसी मोड से आपने अपनी चीज किसी और को दे दी, कौन सी चीज? Capital asset. अगर आपके पास कैपिटल एसेट है वो आपने किसी और के नाम ट्रांसफर किया है तो फिर कैपिटल गेन की इंप्लीकेशन आती है। ये इस चैप्टर का ब्रॉड कंसेप्ट है जो कि आप धीरे-धीरे अंडरस्टैंड करेंगे।
सर मेरे कैपिटल एसेट को जब मैं ट्रांसफर करूंगा तो कैपिटल गेन निकलेगा कैसे? तो इस चैप्टर में तीन तरीके से कैपिटल गेन कैलकुलेट होता है। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन अलग तरीके से कैलकुलेट होता है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन अलग तरीके से कैलकुलेट होता है, और अगर आपने कोई डेप्रिशिएबल एसेट का ट्रांसफर किया होगा तो वो अलग तरीके से कैलकुलेट होता है। सर अगर हमारा कभी भी कैपिटल एसेट ट्रांसफर होगा तो क्या हमेशा कैपिटल गेन लगेगा? गवर्नमेंट कहती है नहीं गगन, कुछ जगहों पर मजबूरी है, हम भी समझते हैं कि टैक्स करेंगे तो लोग नाराज हो जाएंगे, वोट ही नहीं देंगे, इसलिए कुछ जगहों पर गवर्नमेंट ने हमें क्या दी हुई है, एग्जेम्पशन दी हुई है। कैपिटल रिसीट एक बिगर अमाउंट की हो सकती है और व्यक्ति को टैक्स देने में दिक्कत हो सकती है, इसलिए गवर्नमेंट ने यहां पर स्पेशल टैक्स के रेट भी दिए हुए हैं। चैप्टर नंबर वन में जाएंगे तो चैप्टर नंबर वन में special rate of income tax हमने बात की थी, तो वहां पर जब आपने पढ़ा था उसकी कुछ लिंकेज यहां पर आने वाली है। लॉटरी को छोड़ दें तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के टैक्स रेट की बात इस चैप्टर में आएगी। ये आपके चैप्टर का ओवरव्यू है। चैप्टर तो सर बहुत बड़ा है, नो डाउट चैप्टर बहुत बड़ा है। इनमें कुछ चीजें ऐसी हैं जो लॉजिकल है, रीजनेबल है, आसानी से समझ में आएंगी, वही आपके सिलेबस का पार्ट है। अगर जबरदस्ती सब कुछ पढ़ने की कोशिश करोगे तो जो एरिया आपको पेन दे रहे होंगे ना, समझ लेना वो एडवांस लेवल के टॉपिक है, इसलिए आपको अभी समझ में नहीं आ रहे। प्रोफेशनल कोर्सेज में भी इस चैप्टर को दो लेयर्स में पढ़ाया जाता है। वो कहते हैं पहले आप बेसिक और जनरल बातें समझ लीजिए, फिर एडवांस बातें हम आपके साथ एडवांस लेवल पे करेंगे। तो चैप्टर में बहुत कुछ लिखा हुआ है, जो आप समझ सकते हैं वो कोर्स का पार्ट है, जो नहीं समझ सकते वो एडवांस लेवल का पार्ट है, उसकी चिंता आपने अभी नहीं करनी। कैपिटल गेन हेड और पीजीबीपी हेड, ये दो हेड ऐसे हैं जिनमें बहुत सारे चार्जिंग सेक्शंस हैं। जब आप स्टार्टिंग में हाउस प्रॉपर्टी पढ़ते हैं या सैलरी का हेड पढ़ते हैं तो वहां पर जो चार्जिंग सेक्शन है वो बहुत छोटे चार्जिंग सेक्शंस हैं, लेकिन जब हम PGBP, capital gain, other source में पढ़ेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे चार्जिंग सेक्शंस आते हैं। तो हमारे Capital Gains में जो चार्जिंग सेक्शन है ये देखिए सीरीज ऑफ सेक्शंस हैं, लेकिन जो जनरल हमारा चार्जिंग सेक्शन है that is called 45(1। पहले हम इससे पढ़ना स्टार्ट करेंगे और ये जो बाकी के सारे चार्जिंग सेक्शंस हैं इन्हें हम बुलाते हैं स्पेशल चार्जिंग सेक्शंस। तो आपने माइंड में पढ़ते हुए एक मैपिंग बनानी है और जिससे आपको चैप्टर जो है वो कंट्रोल में रहे। तो मैंने आपसे कहा कि सबसे पहले हम पढ़ेंगे 45(1, इसे हम बोलते हैं जनरल चार्जिंग सेक्शन।
इसमें बहुत सिंपल सी बात लिखी है, बहुत सिंपल सी बात लिखी है, पढ़ना है और आगे बढ़ जाना है। ज्यादा समय मैं इसके ऊपर लगाऊंगा नहीं, बहुत सिंपल सी बात ये कहता है। ये कहता है कि कोई भी प्रॉफिट हुआ हो, कोई भी गेन हुआ हो from transfer of capital asset, जो आपने ट्रांसफर पिछले, जो कि ट्रांसफर आपने पिछले वर्ष यानी प्रीवियस ईयर में किया हो, उसे इनकम टैक्स में capital head, capital gain head में दिखा देना, क्योंकि हम उसे प्रीवियस ईयर की इनकम मानेंगे जिस प्रीवियस ईयर में आपने ट्रांसफर किया होगा। फिर वो कहते हैं unless such capital gain is exempt under section 54 series. Section 54 में <clears throat> अगर वो एग्जेम्प्ट है तो ठीक है, अदरवाइज उसे कैपिटल गेन हेड में हम टैक्स कर देंगे। किस साल में टैक्स करेंगे? जिस साल में आपने अपने कैपिटल एसेट का ट्रांसफर किया था। अब सर ये तो छोटी सी बात कहता है, इस पर इतना दिमाग क्या लगाना। इसी को अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में पॉइंट वाइज लिखूं तो ये सारा का सारा पैराग्राफ इसकी पॉइंट वाइज रिपीटिशन है और कुछ नहीं है, आप अपने आप पढ़ लीजिएगा। अब सर पहले तो कैपिटल गेन निकालूंगा, कैलकुलेट करूंगा कि कितना मुझे प्रॉफिट हुआ, कितना मुझे गेन हुआ, और फिर जाके चेक करूंगा 54 की सीरीज में जाकर के कि क्या वो कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट था। तो सर पहले कैपिटल गेन को निकालूंगा और फिर जाके 54 में चेक करूंगा। नाउ ये जो 54 में आप कैपिटल, ये सॉरी, ये जो कैपिटल गेन को आप कैलकुलेट करेंगे, ये हम आज की क्लास में नहीं करेंगे। आज की क्लास में हम पहले उन थ्योरेटिकल टॉपिक्स को समझने की कोशिश करेंगे जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और जिनके ऊपर चैप्टर का हमारा कंसेप्ट जो है वो बिल्टअप होगा। तो आइए सबसे पहले तो हमने जो आपको बात बताई वो ये बताई कि कैपिटल गेन जिस ईयर में ट्रांसफर होता है उस ईयर में ही कैपिटल गेन टैक्सेबल होता है। तो थ्योरी में आपसे कभी पूछ ले, बहुत अक्सर पूछ लिया जाता है, क्योंकि बच्चे को तो यही पता, पता है कि जिस ईयर में ट्रांसफर हुआ उस ईयर में टैक्स होगा। इसकी कुछ एक्सेप्शंस हैं, तो इनको आप ना अभी पढ़ लेना, अभी ज्यादा समझ में नहीं आएंगी लेकिन पढ़ लेना एक बार और याद कर लेना, ये धीरे-धीरे अपने आप आ जाएंगी। हमारा एक थ्योरी का क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट जो हमारे पास सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरेटिकल क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है वो ये कि what is capital asset. ये थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट है ही है, बस चैप्टर के लिए भी तो इंपॉर्टेंट है। समझना पड़ेगा कि हम कब, कब कैपिटल गेन निकालेंगे और कब कैपिटल गेन नहीं निकालेंगे। अगर कोई कैपिटल एसेट होगा तभी कैपिटल गेन निकालेंगे, नहीं होगा तो नहीं निकालेंगे।
ओके, तो मैं आपको लॉ की एग्जैक्ट लैंग्वेज में रीड करवा रहा हूं। आपके पास अलग-अलग टेक्स्ट बुक हो सकती हैं। टेक्स्ट बुक वाले को कई बार लगता है कि टीचर जब इसको पढ़ाएगा, या वो ये मान के चलते हैं टेक्स्ट बुक लिखते हुए कि स्टूडेंट खुद से पढ़ रहा होगा, उसको टीचर की जरूरत क्या है। तो वो क्या करते हैं, वो लॉ की लैंग्वेज को ना अपनी सरल भाषा में कन्वर्ट करके पॉइंट वाइज लिख देते हैं। तो अब हम तो टीचर की हेल्प से पढ़ रहे हैं, मैं आपको पढ़ा रहा हूं, तो मैं क्या करता हूं, जो लॉ की एग्जैक्ट लैंग्वेज अगर मैं आपको सिखा सकता हूं तो मैं एग्जैक्ट लैंग्वेज ही आपको दिखा देता हूं, ताकि लाइफ में कभी भी आप पढ़ेंगे, टेक्स्ट बुक खत्म हो जाएंगी, जब भी कभी आर्टिकल पढ़ेंगे, मैगजीन पढ़ेंगे, न्यूज में सुनेंगे, तो यही एग्जैक्ट लैंग्वेज दिखाई देती है। तो आपके पास जो टेक्स्ट बुक है ना, उसमें इसका क्या होगा, कन्वर्टेड वर्जन होगा, ये उसका एग्जैक्ट वर्जन है। जब ये समझ लेंगे तो वो अपने आप समझ में आ जाएगा, इसलिए टेंशन नहीं लेना, फोकस लेना। कैपिटल एसेट को लॉ में सेक्शन 214 में डिफाइन किया हुआ है और वहां लिखा है कि Capital Assets का मतलब है, क्या मतलब है, property of any kind held by an assessee whether or not connected with his business or profession. मुझे आज भी याद है, जितने सालों से मैं इनकम टैक्स पढ़ा रहा हूं, मैंने पढ़ा, मैंने अपने जीवन में इससे बेहतर डेफिनेशन नहीं देखी। और जब भी मैं पढ़ाता हूं यहां रुक जाता हूं और बच्चे को बताता हूं कि बेटे लॉ लिखने वाले ने शायद इससे बढ़िया कोई डेफिनेशन जीवन में लिखी ही नहीं होगी। क्या कहा, देखो, समझने की कोशिश करो। कैपिटल एसेट का मतलब है प्रॉपर्टी, मतलब संपत्ति, ऑफ एनी काइंड, किसी भी प्रकार की संपत्ति जो कि असेसी के द्वारा हेल्ड की जाती है, जो कि भले ही उसके बिजनेस से जुड़ी हुई हो या ना जुड़ी हुई हो। अब मैं असेसी कहलाऊंगा ना, इनकम टैक्स देता हूं तो असेसी कहलाऊंगा। वो कह रहे गगन क्या तेरे पास कोई संपत्ति है अपने आप में, मतलब मेरे पास जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं सब यहां पर कवर हो गई। अब मैं इस समय अपने ऑफिस में हूं, आपको पढ़ा रहा हूं, ये मेरा कंप्यूटर है, तो ये कंप्यूटर मेरे ऑफिस का है। तो वो कह रहे गगन ये प्रॉपर्टी तेरे बिजनेस की है, ठीक है। मैं घर जाऊंगा, घर जाऊंगा तो घर जाकर के मैं न्यूज सुनूंगा, तो मैं अपना टीवी ऑन करूंगा, तो वो मेरा टीवी मेरे घर का है, वो बिजनेस का नहीं है। वो कह रहे गगन वो भी तेरी क्या है, कैपिटल एसेट है।
मैंने कहा मेरा मोबाइल फोन, कह रहे गगन तेरी प्रॉपर्टी है, मैंने कहा हाँ। कह रहे बिजनेस की है, घर की है, पर्सनल है, मुझे मतलब नहीं, वो कैपिटल एसेट हो जाएगा। यानी इस एक डेफिनेशन में मेरी जितनी भी संपत्तियाँ हैं वो सारी की सारी क्या बन गई, कैपिटल एसेट बन गई। बताओ इससे ज्यादा बढ़िया डेफिनेशन क्या हो सकती है कि मेरी हर संपत्ति ही कैपिटल एसेट है। सर ये क्यों लिखा whether or not connected with his business और प्रोफेशन? हमने कैपिटल गेन से पहले एक हेड पढ़ा बिजनेस इनकम, तो मेरी जो भी बिजनेस रिलेटेड चीजें थी वो उस हेड में कवर हो जानी चाहिए थी। लेकिन गवर्नमेंट ने बोला गगन तू अगर वहाँ जाकर के पढ़ेगा ना तो हमने बिजनेस के एसेट्स को ट्रांसफर करने के पॉइंट को वहाँ नहीं कवर किया, वो यहाँ कवर कर लिया। मैंने कहा आपने ऐसा क्यों किया? कह रहे गगन दो दो जगह पढ़ना पड़ता, लॉ को सरल रखने के लिए, चाहे आपने बिजनेस की प्रॉपर्टी का ट्रांसफर किया, चाहे आपने अपनी निजी प्रॉपर्टी का ट्रांसफर किया, दोनों को यहीं पर एक साथ पढ़ाने के लिए हमने यहाँ पर क्लब कर दिया। फिर भी कुछ ज्यादा विद्वान इनकम टैक्स के लोग कहते हैं कि इनकम टैक्स वालों को तब समझ नहीं आई, उन्होंने बिजनेस वाले पॉइंट को बिजनेस में लिखना था, यहाँ लिख दिया। मैं कहता हूं उन्होंने इसलिए लिख दिया कि आपको दो बार मेहनत ना करनी पड़े। ठीक है। अब जैसे गवर्नमेंट ने कहा property of any kind held by assessee, अब सोचना असेसी कहता है सर मैं ना मोबाइल फोन खरीद के लाया था एक लाख रुपए का मोबाइल फोन, सुनना, एक लाख का मोबाइल फोन खरीद के लाया था, मैंने उसको दो, दो साल इस्तेमाल कर लिया, अब सर मैं उसको दस हजार रुपए में बेच के आ गया, ट्रांसफर करके आ गया, मतलब बेच के आ गया, सरल भाषा में समझो। तो एक लाख रुपए का फोन खरीदा, वो मेरी प्रॉपर्टी है, वो मेरा कैपिटल एसेट है, मैंने दस हजार में ट्रांसफर कर दिया, तो मुझे तो नाइन्टी थाउजेंड रुपीज का नुकसान हो गया। अब मैं गवर्नमेंट से कहूँगा कि भाई मेरी इनकम है तो उसमें से उस लॉस को माइनस कर दो, यानी मेरा मोबाइल फोन जो कि मेरा निजी फोन है उसके ट्रांसफर पर नुकसान होगा और वो भी प्रॉपर्टी है। वेरी गुड। मेरे पास एक पर्सनल मोटरसाइकिल भी है, मेरे पास एक पर्सनल कार भी है, मेरे पास घर पे पर्सनल टीवी भी है, मेरे पास घर पे पर्सनल जूसर मिक्सर ग्राइंडर है, फ्रिज है, आरओ वाटर फिल्टर है, कितने सारे मेरे घर में पर्सनल एसी लगे हुए हैं, मेरे कपड़े भी मेरी प्रॉपर्टी हैं जो मैं खरीद के लाता हूं, बहुत महँगे मिलते हैं शोरूम से, और बाद में इसको कबाड़ी को दे दिया, किसी को दे दिया, कोई पैसे ना मिले। तो मेरी बहुत सारी प्रॉपर्टीज ऐसी भी हैं जो गवर्नमेंट के अकॉर्डिंगली इस लाइन से कैपिटल एसेट बन जाती है।
और उनसे मुझे नुकसान होगा, और जब नुकसान होगा तो मैं नाचूँगा। नाचूँगा इसलिए क्योंकि इनकम टैक्स में एक नियम है कि गगन तेरी टोटल इनकम पे टैक्स होगा, तूने जो प्रॉफिट कमाया और जो तूने तो नुकसान कर लिए वो माइनस कर लियो, जो नेट आएगा ना उसमें से टैक्स दे दियो। तो मेरे जितने भी निजी एसेट होंगे, मेरा पर्सनल मोबाइल फोन, मेरी पर्सनल कार, मेरी personal motorcycle, TV, AC, fridge, मेरे कपड़े, मेरे जूते, सब में नुकसान है। तो मैं खुश हो रहा हूँ। गवर्नमेंट कह रही गगन रुक तो जा, तूने हमें क्या ऐसे ही समझ रखा है, हम बहुत पढ़े लिखे हैं, हम नुकसान में ज्यादा भागीदार नहीं होते, हम केवल प्रॉफिट में भागीदार होते हैं। मैंने कहा लो तुम तो फंस गए, मैं आगे से बिल बना के रखूँगा, मैंने साल भर में कितने कितने कपड़े खरीदे, कितने जूते खरीदे, कितने मैंने क्रॉकरी खरीदी, कितने मैंने बर्तन खरीदे, सारे लिखूँगा। और जब वो ट्रांसफर कर दूँगा कबाड़ी को तो कहूँगा भाई साहब नुकसान हो गया। सरकार कह रही रुक ना रुक, पहली लाइन में मेरी सारी संपत्ति क्या बन गई, कैपिटल एसेट बन गई। समझ में आया? अब देखिए पॉइंट नंबर ये जो दो और तीन है ना, इसको थोड़ी देर के लिए आप छोड़ दो, अभी हम आगे बढ़ते हैं। तो गवर्नमेंट ने कहा गगन इस एक लाइन की वजह से ना बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है हमारे लिए। मैंने कहा मुझे तो पता है। तो उन्होंने कहा कंटिन्यूएशन में पढ़ियो जरा इसको, अगर तेरे पास कोई भी संपत्ति है, चाहे बिजनेस की है चाहे पर्सनल है, वो कैपिटल एसेट है, लेकिन ये चीजें कैपिटल एसेट नहीं है। मैंने कहा अच्छा क्या कैपिटल एसेट नहीं है? बोले पहला तो तेरा स्टॉक इन ट्रेड, अगर कोई व्यक्ति व्यापार करता है तो उसके पास स्टॉक भी उसकी संपत्ति है, व्यापार बिजनेस से जुड़ी हुई जो संपत्ति है उसको कैपिटल एसेट बनाया सरकार ने। तो सरकार ने कहा भैया स्टॉक को बाहर कर दे, <coughs> क्योंकि स्टॉक को जब हम ट्रांसफर करते हैं तो बिजनेस इनकम जनरेट होती है और वो बिजनेस इनकम मेरे बिजनेस हेड के अंदर ऑलरेडी गवर्नमेंट टैक्स पहले ही कर चुकी है। तो यहाँ पर एक जेन्युइन एक्सक्लूजन है कि दो दो बार इनकम ना निकल आए। बिजनेस के एसेट्स में से एक एसेट होता है स्टॉक, और वो स्टॉक जब सेल होता है तो बिजनेस की इनकम जनरेट होती है, और बिजनेस की इनकम को क्योंकि अलग हेड में टैक्स कर दिया है इसलिए यहाँ पर उसको टैक्स करने का दोबारा कोई रीजन है नहीं। तो स्टॉक इन ट्रेड को छोड़ दो, बिल्कुल ठीक है सर, स्टॉक इन ट्रेड को छोड़ दिया। अब कहती है गवर्नमेंट गगन जितने भी तेरे निजी पर्सनल चीजें हैं ना, जिनके तू अभी नाम ले रहा था, मोबाइल फोन, अगर मोबाइल फोन मैंने अपने पर्सनल नेम से लिया था तो वो कैपिटल एसेट नहीं है।
अगर मैंने मोबाइल फोन अपने फर्म के नाम पर, बिजनेस के नाम पर खरीदा था तो वो मेरा पर्सनल एसेट नहीं है, बिजनेस एसेट है, वो कैपिटल एसेट बन जाएगा। ये बात आपको समझनी है। आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाए कि आपके घर का फर्नीचर क्या कैपिटल एसेट है, तो आप कहोगे पहली लाइन तो कह रही थी कि हर एक एसेट कैपिटल एसेट होता है, लेकिन नीचे गवर्नमेंट कह रही है बट डज नॉट इंक्लूड, मतलब इनको बाहर कर दो, किसको? पर्सनल इफेक्ट को। तो घर का फर्नीचर पर्सनल इफेक्ट हो गया, बाहर हो जाएगा, वो कैपिटल एसेट नहीं है। तुम्हारे ऑफिस में फर्नीचर है, क्या वो कैपिटल एसेट है? आंसर इज यस, वो कैपिटल एसेट है। आपके घर में एक टीवी लगा हुआ है, आपके घर में एक फ्रिज है, आपके घर में एक आरओ वाटर प्यूरिफायर है, आपके घर में मिक्सर ग्राइंडर है, आपके घर में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि आपको लगेगा कि सर ये तो हमारे एसेट हैं, लेकिन गवर्नमेंट कह रही है कि कैपिटल गेन चैप्टर के लिए हमने उनको एक्सक्लूड कर दिया। सर मेरे घर में मेरे कपड़े रखे हुए हैं, आपके पर्सनल इफेक्ट है, तो क्या वो कैपिटल एसेट है? नहीं। लेकिन सर मेरे पास ऑफिस में भी एक एलईडी टीवी है, एक है, एक से ज्यादा है, एक ही बात है। सर मेरे पास ऑफिस में भी तो फ्रिज है, सर मेरे पास ऑफिस में भी एसी है, मेरे पास ऑफिस में फर्नीचर है, तो मेरे पास ऑफिस के नाम पर खरीदा हुआ मोबाइल फोन है, मेरे पास ऑफिस के नाम पर खरीदा हुआ कार है, व्हीकल है, ऑफिस के नाम पर खरीदा हुआ आरओ सिस्टम है, ये सब कैपिटल एसेट है। तो गवर्नमेंट ने कहा कि आपकी सभी एसेट कैपिटल एसेट होती हैं, चाहे वो बिजनेस की हैं या नहीं है, लेकिन फिर गवर्नमेंट ने बोला कि जो आपके पर्सनल बिलोंगिंग्स होंगे ना, उन्हें आप जरा बाहर कर दो। क्यों क्यों उनको बाहर कर दो? क्योंकि वो सब लॉस की चीजें हैं। सर मोबाइल फोन तो जब बिजनेस में भी बिकेगा तो भी लॉस होगा, तो आगे चल के समझ जाएंगे कि उस पर लॉस नहीं होता, क्योंकि हम डेप्रीसिएशन क्लेम कर चुके होते हैं और घर के एसेट्स में हमने डेप्रीसिएशन क्लेम नहीं किया हुआ होता। अच्छा, तो गवर्नमेंट ने बोला कि गगन जो तुम्हारी निजी एसेट्स है ना उनको बाहर कर दो। मैंने कहा सोच लो। वो कह रहे हाँ सोच लिया, मैं अभी भी खुश मुस्कुरा रहा हूं। गवर्नमेंट कह रही अच्छा आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं? मैंने कहा सुनो, मेरे पास कुछ कैपिटल एसेट है बहुत कीमती, मेरे पास सोने की चेन है, मेरे पास सोने की अंगूठियां हैं, मेरी मिसिस के पास गोल्ड की ज्वेलरी है, है ना। तो हमारे पास ऐसी कुछ चीजें हैं जो कि गवर्नमेंट छोड़ना नहीं चाहती। गवर्नमेंट कह रही है ना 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 गगन, ज्वेलरी पर तो हम टैक्स लेंगे। मैंने कहा भाई कैसे ले लोगे, मेरी पर्सनल ज्वेलरी है, मेरी गोल्ड की चेन है, मेरी शादी हुई थी, वो गोल्ड फाइव थाउजेंड रुपीज पर टेन ग्राम आता था, आज वो एट्टी थाउजेंड रुपीज पर टेन ग्राम हो गया है। आज मैं बेचूँगा तो फायदा ही होगा ना। तो गवर्नमेंट कह रही तेरे को टैक्स देना पड़ेगा। मैंने कहा क्यों देना पड़ेगा, आप ही ने तो कहा कि मेरे जितने भी पर्सनल इफेक्ट्स हैं वो सब कैपिटल एसेट की डेफिनेशन से बाहर हो जाएँगे। गवर्नमेंट ने कहा रुक तो सही, समझ अभी और आगे समझ, तेरे वही पर्सनल इफेक्ट बाहर होंगे जो कि मूवेबल होंगे, पर्सनल और मूवेबल। मैंने कहा कि मेरे पास एक फ्लैट है, हालाँकि मैं गरीब आदमी हूं, मेरे पास कोई फ्लैट नहीं है, मैं एग्जांपल के तौर पे दे रहा हूं, सब लोगों के पास होता है, टीचर गरीब होता है, टीचर के पास नहीं होता। मेरे पास एक फ्लैट है, गवर्नमेंट ने कहा वो फ्लैट तेरा ऑफिस के एड्रेस है या तेरा घर का एड्रेस है? मैंने कहा नहीं वो मेरे घर का एड्रेस है, मेरा पर्सनल है। तो गवर्नमेंट ने बोला कि पर्सनल है, घर है, महँगा हो जाएगा, बिकेगा, प्रॉफिट होगा, हम टैक्स लेंगे। मैंने कहा आपने तो कहा था पर्सनल पे टैक्स नहीं होता, तो उन्होंने बोला गगन पर्सनल पे टैक्स नहीं होता <coughs> अगर वो मूवेबल हो। आपके पर्सनल इमूवेबल प्रॉपर्टी यानी आपके जितनी भी घर हैं वो सब कैपिटल एसेट के दायरे में रहेंगे। क्या नहीं रहेगा? वो पर्सनल एसेट नहीं रहेगा जो मूवेबल है। टीवी है, कार है, बाइक है, एसी है, फ्रिज है, आरओ है, कपड़े हैं, जूते हैं, अलमीरा है, फर्नीचर है, बेड है, ये सब नहीं रहेगा। सारी घाटे वाली चीजें गवर्नमेंट ने एक साथ बाहर कर दी, पर्सनल मूवेबल। लेकिन मैंने कहा कोई बात नहीं, मेरे पास एक पर्सनल मूवेबल आइटम है, ज्वेलरी। तो गवर्नमेंट ने कहा सुन, आगे भी सुन ले, तेरी पर्सनल मूवेबल प्रॉपर्टी चाहे तू इस्तेमाल करता है, चाहे तेरे फैमिली मेंबर इस्तेमाल करते हैं, उन सबको बाहर कर दो, लेकिन बट एक्सक्लूड्स, लेकिन हम इन्हें पर्सनल मूवेबल नहीं मानते, इसलिए हम इन्हें एक्सक्लूड नहीं करते। क्या क्या? सबसे पहली चीज ज्वेलरी। ज्वेलरी आप सभी समझते हैं ज्वेलरी क्या है। गवर्नमेंट ने ज्वेलरी की डेफिनेशन भी दी हुई है, आप पढ़ सकते हैं। हालाँकि वो कहते हैं कि गगन इतना एलिमेंट्री स्टेज के ऊपर बच्चों को तंग मत करो, नॉर्मली सभी बच्चों को पता है ज्वेलरी से हमारा क्या मतलब है। आर्कोलॉजिकल कलेक्शंस, सर हम तो रजवाड़ों के खानदान से हैं, राजपूतों के खानदान से हैं, हमारे पास तो पुराने पुराने हथियार, तोपे, ना जाने राजाओं महाराजाओं के जमानों की क्या एंटीक चीजें रखी हुई हैं, नुमाइश करो तो करोड़ों रुपए की बिक जाएँगी।
है ना। तो होता है ना भाई, मेरे पास कोई पुरानी खुदाई में निकली हुई चीजें थी, जो भी था, तो वो चीजें बहुत ज्यादा यूनिक हो जाती हैं, एंटीक हो जाती हैं, महँगी हो जाती हैं, वो मेरी पर्सनल हो सकती हैं, लेकिन गवर्नमेंट ने कहा नहीं, हम उन्हें कैपिटल एसेट मानेंगे। ड्राइंग, पेंटिंग्स, अब क्या होता है <clears throat> आपको पता है कि ड्राइंग्स और पेंटिंग्स की एग्जीबिशन लगती है और वो बहुत बहुत महँगे दामों के ऊपर बिकती हैं। और welcome picture में वो अनिल कपूर पेंटिंग करके बेचा करता था। समय का अभाव है, वरना यहाँ पर एक आपका थोड़ा सा प्रेशर कम कर देते कहानी सुना के। ड्राइंग का मतलब होता है बिना कलर वाली पेंटिंग है ये, या बिना कलर वाला एक स्केच है, और पेंटिंग का मतलब है उसके अंदर कलर भी है, कलरफुल है। यही फर्क होता है दोनों में। और ये क्या होता है, बहुत बहुत महँगी बिकती हैं, इसलिए गवर्नमेंट ने बोला ये आपके पर्सनल होंगे, लेकिन हम इनको कैपिटल एसेट की डेफिनेशन में रखेंगे। स्कल्पचर्स, जो मूर्तियाँ हैं, अगर आपके पास कोई पुरानी मूर्तियाँ हैं, कुछ ऐसी चीजें हैं, तो ये बहुत महँगी हो सकती हैं, तो गवर्नमेंट ने उनको भी रखा। एनी वर्क ऑफ आर्ट, समझिए गवर्नमेंट कहाँ से शुरू हुई, पढ़ के देखिए। गवर्नमेंट ने सबसे पहले कहा कि गगन, अगर कोई भी संपत्ति है असेसी के पास, चाहे बिजनेस की है चाहे पर्सनल है, वो कैपिटल एसेट है। फिर गवर्नमेंट ने इसके कंटिन्यूएशन में बात समझाई कि गगन, इसमें बाहर कर देना, यानी इनको कैपिटल एसेट नहीं माना जाएगा। पहला स्टॉक इन ट्रेड और दूसरा जो आपकी पर्सनल मूवेबल नेचर के एसेट्स हैं। <coughs> पर्सनल होना चाहिए, मूवेबल होना चाहिए। फिर पर्सनल मूवेबल बाहर करते करते गवर्नमेंट ने बोला भले ये पर्सनल मूवेबल हैं, ये छह आइटमें बाहर नहीं होंगी। बहुत सारे टीचर यहाँ पर रटवाने का काम शुरू कर देते हैं, मुझे रटवाने का शौक नहीं है, सिंपल सा लॉजिक है। ज्वेलरी को बाहर कर देना, आर्कोलॉजिकल कलेक्शंस को बाहर कर देना, ड्राइंग पेंटिंग को बाहर कर देना, स्कल्पचर्स को बाहर कर देना, any other work of art इनको बाहर कर देना। ओके, बाकी इसका जो भी लर्निंग टेक्निक बनाना चाहो बना लेना। इसका मतलब पर्सनल मूवेबल इफेक्ट की कैटेगरी से इनको बाहर कर देना, यानी ये पर्सनल मूवेबल नहीं है, यानी कि ये छह आइटम कैपिटल एसेट हैं। इसका सिंपल सा मतलब है कि ये छह आर्टिकल आपके कैपिटल एसेट माने जाएँगे। इसमें एक बहुत जरूरी चीज है ज्वेलरी, और ज्वेलरी की डेफिनेशन लॉ में लिखी हुई है। ज्वेलरी के बारे में आपको ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं, जो आप शरीर पर आभूषण पहनते हैं जिसमें गोल्ड हो, सिल्वर हो, कोई प्रेशियस मेटल हो, कोई प्रेशियस सेमी प्रेशियस स्टोन हो, उन सबको हम ज्वेलरी का ही पार्ट बोलते हैं।
आपने कोई भी चीज गोल्ड की बनाई, ठीक है, यहां लिखा है कि अगर आपके पास कोई आभूषण है, ऑर्नामेंट्स जो कि गोल्ड के हैं, सिल्वर के हैं, प्लेटिनम के हैं, या किसी और महंगे मेटल के हैं, या किसी अलॉय के द्वारा बनाए गए हैं। अलॉय का मतलब होता है कि जब हम दो तीन मेटल्स को मिक्स करते हैं तो गोल्ड भी प्योर फॉर्म में आभूषण नहीं बन सकता, वो सॉफ्ट होता है, तो उसमें दूसरे मेटल्स को मिक्स किया जाता है, तब उसमें हार्डनेस आती है। तो उसमें अलॉय है मतलब मिक्सचर है, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता। Whether or not containing any precious or semi precious stone, sir मेरे पास तो सोने की अंगूठी है लेकिन इसमें जो हीरा है ना नकली है, तो कह रहे कोई फर्क नहीं पड़ता, असली है नकली है सेमी प्रेशियस, कोई फर्क नहीं पड़ता। Whether or not worked or sewn into any wearing apparel. एक बहुत बड़ी डिबेट हुई थी, किसी ने ना नरेंद्र मोदी जी को एक सूट गिफ्ट कर दिया था और उसमें शायद सोने की तार से नरेंद्र दामोदरदास मोदी लिख दिया था। तो अगर आपके पास कोई कपड़ा है और उसमें कोई सोना हीरा चांदी आपने लगा दिया तो वो भी किसका पार्ट बन जाएगा, ज्वेलरी का पार्ट बन जाएगा। फिर वो जब सेल होगा तो उसको Capital Asset मान के जो ट्रीटमेंट बनता है वो किया जाएगा। अच्छा, वापस पढ़ता हूं, वापस पढ़ता हूं ताकि आपकी कंटिन्यूटी बनी रहे। Capital Asset का मतलब है property of any kind held by the assessee. इसमें से गवर्नमेंट ने कहा एक्सक्लूड करो नंबर एक stock, number two personal effect movable nature के बाहर कर दो, वो Capital Asset नहीं है। तीसरा गवर्नमेंट ने कहा इसमें से बाहर कर दो rural agricultural land. Rural agricultural land, rural का मतलब हो गया जो डेवलप्ड नहीं है, मतलब पिछड़े हुए इलाकों में होगी रूरल, और वो लैंड जो है वो एग्रीकल्चरल लैंड है, तो उसको गवर्नमेंट ने कहा उसको भी हम Capital Asset नहीं मानेंगे। इसका मतलब अगर किसी व्यक्ति के पास रूरल एग्रीकल्चरल लैंड है और हम उसको ट्रांसफर कर दें तो वो जो पैसे मिलेंगे वो टैक्सेबल नहीं होंगे इनकम टैक्स में। अब बच्चे को लग सकता है कि सर विलेज की लैंड की बात हो रही है, विलेज की लैंड की बात नहीं हो रही, रूरल मतलब पिछड़े हुए इलाके की बात हो रही है। अब रूरल एग्रीकल्चरल लैंड से क्या मतलब है, तो यहां पर देखिए, ठीक है, इसको आप रीड कर लेना, समझाता हूं, सिंपल है। Rural agricultural land in India, ये Capital Asset नहीं मानी जाएगी। Rural agricultural land in India.
सर मेरे पास ना नेपाल में कोई ज़मीन पड़ी है, मैं उस पर एग्रीकल्चरल एक्टिविटी करता था और मैंने उसको ट्रांसफर कर दिया, तो कैपिटल गेन लगेगा, वो इंडिया की नहीं है। पहली बात एग्रीकल्चर लैंड होनी चाहिए, इंडिया में होनी चाहिए और रूरल होनी चाहिए। तो रूरल का मतलब क्या है? वो कह रहे Gagan meaning of rural agriculture land समझो। रूरल का मतलब है नॉट बीइंग लैंड, यानी वो लैंड ऐसी ना हो जो कि सिचुएटेड हो कहां पर, किसी ऐसे एरिया में which is comprised within the jurisdiction of municipality और कंटोनमेंट बोर्ड। तो आप म्युनिसिपैलिटी को याद रखो, जहां पर लोग रहते हैं, लोगों की सुविधाओं के लिए सरकार ने एक म्युनिसिपैलिटी बनाई होती है। तो वो कह रहे हैं कि रूरल एग्रीकल्चर लैंड मतलब वो लैंड जो ऐसी ना हो, कैसी ना हो, वो किसी जुरिस्डिक्शन ऑफ म्युनिसिपैलिटी के अंदर में ना आती हो। ऐसी म्युनिसिपैलिटी का एरिया जिसकी पॉपुलेशन दस हजार से ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है। Rural agriculture land not being land ऐसी ना हो जो सिचुएटेड हो किसी एरिया में जो म्युनिसिपैलिटी के जुरिस्डिक्शन में आता हो और जिसकी पॉपुलेशन क्या हो, not less than ten thousand, यानी जिसकी पॉपुलेशन दस हजार या फिर उससे ज्यादा हो। तो देखो गवर्नमेंट ने क्या कहा, rural agricultural land capital asset नहीं है। अब मैं ढूंढने लगा कि रूरल कौन सी होगी, कह रहे गगन ऐसा एरिया जो म्युनिसिपैलिटी के अंदर आता हो और जिसकी पॉपुलेशन दस हजार से ज्यादा ना हो, यानी म्युनिसिपैलिटी है और पॉपुलेशन दस हजार से कम है तभी रूरल है। लॉ ना नेगेटिव तरीके से लिख के, अगर इसको सीधा करके पढ़ो तो इसका मतलब है कोई ऐसा एरिया ढूंढ के लाओ भारतवर्ष के अंदर जो किसी म्युनिसिपैलिटी के अंदर आता हो और जिसकी पॉपुलेशन दस हजार से कम हो, तो वो रूरल होगा। अब आप ढूंढोगे तो आपको मिलेगी नहीं, भैया म्युनिसिपैलिटी है इसका मतलब वहां पॉपुलेशन अच्छी खासी होगी। ओके चलिए कोई बात नहीं। एक व्यक्ति ने सोचा कि मान लो ये जो एरिया है ये म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के अंदर आता है। जैसे मैं दिल्ली में बात करूं तो दिल्ली में म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफ दिल्ली है और दिल्ली में भी अलग अलग है, साउथ दिल्ली की उनकी न्यू दिल्ली म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, अलग है। तो वो कह रहे गगन ये जो म्यूनिसिपल का दायरा है ना, इसके अंदर पॉपुलेशन अगर दस हज़ार से कम है तो तो ये एरिया रूरल है। तो यहाँ पर जितनी भी म्यूनिसिपैलिटी इंडिया में होंगी उन सब की पॉपुलेशन टेन थाउजेंड ज़्यादा ही होगी, ठीक है। तो सर इसका मतलब फिर ये हो गया कि अगर मेरी लैंड इस म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन से बाहर है, एरिया से बाहर है, तो तो रूरल होनी चाहिए। गवर्नमेंट कह रही है ऐसा भी नहीं है। गवर्नमेंट कहती है कि देखो जब किसी भी एरिया में बसावट होती है, लोग वहाँ जमीन नहीं खरीद पाते, तो लोग क्या करते हैं, उस एरिया के आसपास जमीन खरीदना शुरू कर देते हैं। तो उन्होंने कहा कि उसके आसपास की जमीनों को भी हम रूरल नहीं रहने देंगे। तो सर मेरी तो लैंड म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के दायरे के बाहर है, पहला पॉइंट तो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के अंदर की बात कर रहा है। तो दूसरा पॉइंट कहता है कोई बात नहीं, अगर वो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में नहीं आ रही तो मतलब वो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के दायरे से बाहर है। तो गवर्नमेंट ने कहा कितनी दूर है वो, कितनी दूर है, ये देखो, not being more than two kilometres. इसका मतलब गवर्नमेंट कह रही है कि कोई भी ऐसा एरिया जो कि एरियली, मतलब अगर मैं सीधा सीधा नापूं तो वो दो किलोमीटर से ज्यादा होना चाहिए। जब अगर उस एम एरिया की पॉपुलेशन दस हजार से ज्यादा है मगर एक लाख है। सिंपल सा मतलब ये है कि अगर मान लीजिए ये म्युनिसिपल कॉरपोरेशन जिस एरिया में है इसकी पॉपुलेशन अप टू वन लाख है, छोटा एरिया है, तो इस एरिया से दो किलोमीटर के अंदर नहीं होनी चाहिए। अगर दो किलोमीटर के बाहर है तो रूरल है। तो छोटे एरिया से उन्होंने डिस्टेंस कितना रखा, दो किलोमीटर। उन्होंने कहा दो किलोमीटर के अंदर आने वाली लैंड अर्बन होगी, दो किलोमीटर के बाहर की लैंड रूरल होगी, ठीक है। फिर उन्होंने कहा कि हो सकता है कि जिस एरिया में म्युनिसिपैलिटी है उसकी पॉपुलेशन एक लाख नहीं बल्कि दस लाख तक हो, यानी ये बहुत पॉपुलर एरिया है, इसकी पॉपुलेशन दस लाख है। तो गवर्नमेंट ने यहाँ पर दायरा बढ़ा दिया और कर दिया छह किलोमीटर, यानी म्युनिसिपैलिटी के दायरे के छह किलोमीटर तक भी जो लैंड होगी उसको भी मैं अर्बन मानूँगा, छह किलोमीटर के बाहर होगी तो रूरल मानूँगा, ओके। और अगर वो कोई ऐसा म्युनिसिपल एरिया है जिसकी पॉपुलेशन दस लाख से भी ज्यादा है, जैसे मैं दिल्ली में बात करूँ, एमसीडी है, नॉर्थ दिल्ली में एमसीडी है, तो कह रहे जो एमसीडी का दायरा है उसके आठ किलोमीटर के दायरे तक की लैंड अर्बन है, उसके बाद रूरल है।
तो अगर मैं दिल्ली से आठ किलोमीटर दूर चला जाऊँ तो दूसरी म्युनिसिपल कॉरपोरेशन आ जाएगी, वहाँ से चला जाऊँ तो तीसरी आ जाएगी। तो कोई ऐसा एरिया आपको दिखाई नहीं देगा सिवाय इसके कि वो नक्सली हो, ऐसा इलाका हो तो ही रूरल हो सकता है, अदरवाइज वो नहीं मिलेगा। तो सिंपल सा लॉ कहता है कि अगर वहाँ पर कोई म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है तो उसकी पॉपुलेशन दस हजार से ज़्यादा जरूर होगी, वो एरिया रूरल नहीं है। और जो एरिया म्युनिसिपल के बाहर है उसमें भी गवर्नमेंट ने तीन डिस्टेंस डिफाइन कर दिए डिपेंडिंग अपॉन कि उस म्युनिसिपल एरिया की पॉपुलेशन कितनी है। अगर वो छोटा म्युनिसिपल पॉपुलेशन है, एक लाख तक है, तो उसके दो किलोमीटर तक की लैंड को गवर्नमेंट के लिए ये रूरल नहीं है, दो किलोमीटर के बाद रूरल होगी। और वो दो किलोमीटर के बाद जो रूरल होगी तभी होगी जब वो किसी और दायरे से कनेक्ट ना हो रही हो। अगर पॉपुलेशन अप टू टेन लाख है तो छह किलोमीटर तक की लैंड रूरल नहीं होगी। और अगर उसकी पॉपुलेशन दस लाख से भी ज्यादा है तो आठ किलोमीटर एरियली, एरियली मतलब सीधा सीधा आठ किलोमीटर, घूम फिर के आठ किलोमीटर मत कर लेना। ओ अब बहुत सारे बच्चे कैपिटल एसेट की डेफिनेशन को समझ जाते हैं कि sir property of any kind है, उसमें से आप पर्सनल मूवेबल को बाहर कर दो और छह चीजों पर्सनल मूवेबल होने के बाद भी इंक्लूड कर लो। यहाँ तक बच्चे समझ जाते हैं। तो एग्जामिनर कई बार क्या करता है, वो आपसे पूछ लेता है कि बताइए ये वाली लैंड जो है ये रूरल है या अर्बन है। और बच्चा कहता है पता नहीं यार ये टीचर क्या बेकार की बातें कर रहा है। तो एग्जामिनर को जब टफ पेपर बनाना होता है तो उसको ये बात पता है कि वो किसी भी टीचर से पढ़ के आया होगा, उस टीचर ने उसको कैपिटल एसेट का एक पॉइंट तो समझा ही दिया होगा, लेकिन वो रूरल और अर्बन नहीं समझा पाया होगा। तो वो टफ पेपर जब बनाते हैं तब पाँच में से एक बार पूछ लेते हैं। इसलिए आप कंसंट्रेट करिए और बात को समझिए कि what do you mean by rural agricultural land. तो एग्रीकल्चर लैंड समझना आसान है, इंडिया में समझना आसान है, लेकिन रूरल क्या है, दोबारा रूरल क्या है ये समझिए। एक बार समझना है, फिर आपको नेक्स्ट टाइम दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। ये रूरल एग्रीकल्चर लैंड क्या होती है ये बहुत सारे टीचर नहीं समझाएँगे, पर मैं समझा रहा हूँ। म्युनिसिपल एरिया है, पॉपुलेशन दस हजार से ज्यादा है, तो वो क्या हो गई, अर्बन हो गई। तो सर उसके बाहर रूरल होगी? नहीं, उसके बाहर पॉपुलेशन के अकॉर्डिंगली गवर्नमेंट ने तीन डिस्टेंस बता रखे हैं। अगर पॉपुलेशन अप टू टेन लाख है तो उसके बाहर के दो किलोमीटर तक की लैंड को भी गवर्नमेंट कह रही है अर्बन, उसके बियॉन्ड रूरल।
दस लाख तक है पॉपुलेशन तो फिर छह किलोमीटर तक की लैंड के बाद की लैंड रूरल है। और अगर पॉपुलेशन दस लाख से भी ज़्यादा है किसी म्यूनिसिपल एरिया की तो उसके एरिया के आठ किलोमीटर तक के बाहर की जो लैंड होगी वही रूरल है। ठीक है। उसके बाद गवर्नमेंट कह रही है कि इनको भी एक्सक्लूड कर दो, gold bonds, special bearer bonds and gold deposit bond. तो इसको ज़्यादा आपको समझने की जरूरत नहीं है। गवर्नमेंट कई बार गोल्ड डिपॉजिट करवाती है, उसके लिए बॉन्ड दे देती है, और लोग, लोग क्योंकि गवर्नमेंट के पास गोल्ड जमा करवाएँ तो उनको लालच देने के लिए वो कह देती है कि हम इसको कैपिटल एसेट की डेफिनेशन से एक्सक्लूड करा देंगे। आइए अब वापस बात करते हैं पॉइंट नंबर वन। तो सर हमने समझा, और इसको मैं अभी आपको एक बुक ने बहुत अच्छा डायग्राम बना के लिख भी रखा है, अभी आपको पढ़वाता हूँ, या पहले मैं आपको दिखा दूँ वो। हम्म, नहीं नहीं नहीं, और एक और होनी चाहिए। हाँ देखिए, कैपिटल एसेट की डेफिनेशन को एक बुक है, मुझे अच्छा लगा तो मैंने कहा आपको डायग्रामेटिकली दिखाता हूँ। कैपिटल एसेट का मतलब है property of any kind held by the assessee whether or not connected with his business और प्रोफेशन। पहले ये वाला क्लॉज सब कुछ इंक्लूड करता है, फिर गवर्नमेंट इसी डेफिनेशन में कंटिन्यूएशन करते हुए कुछ एक्सक्लूजन करवाती है कि गगन इन्हें एक्सक्लूड करना, स्टॉक इन ट्रेड को एक्सक्लूड करना क्योंकि बिजनेस इनकम में ये टैक्स हो चुका है, पर्सनल मूवेबल प्रॉपर्टीज को बाहर कर देना, रूरल एग्रीकल्चर लैंड को बाहर कर देना, और ये गोल्ड डिपॉजिट बॉन्ड्स हैं इनको भी कैपिटल एसेट मत मानना। इसमें से जो पर्सनल मूवेबल इफेक्ट है, इसमें गवर्नमेंट आगे चल के कहती है कि पर्सनल मूवेबल इफेक्ट की लिस्ट में से jewellery, archaeological collection, drawing, painting, sculptures, any work of art, इनको बाहर कर देना। ये वाला आप समझ गए, यही मेन पार्ट है। इसके सिवाय दो पार्ट और हैं, चाहे यहां से पढ़ लो चाहे बुक से पढ़ लेना। Capital asset means any security. Security का मतलब होता है कोई शेयर हो आपके पास, कोई डिबेंचर्स हो आपके पास, इनको सिक्योरिटी बोलते हैं। कोई यूनिट्स हो आपके पास, held by foreign institutional investor FII। अगर आप इंडिया से बाहर रहते हैं, फॉरेनर हैं और आपके पास कोई सिक्योरिटी है, ठीक है, आपने सेबी के रूल्स के अकॉर्डिंगली ही खरीदी हुई है, तो वो भी कैपिटल एसेट है। होता क्या है, सिंगापुर में कंपनीज क्रिएट हो जाती हैं। कोई एक व्यक्ति जाता है, वो सिंगापुर में, दुबई में बैठे हुए एक कंपनी बनाता है और फिर वो कंपनी क्या करती है, इंडिया की किसी कंपनी के शेयर खरीद लेती है। अब उसने इंडिया के शेयर खरीद लिए, अब उसे पता है कि अगर मुझे शेयर बेचना है, मैं इंडिया में शेयर बेचूं तो इंडियन गवर्नमेंट इनकम टैक्स मांग लेगी। तो वो क्या करते हैं, वो अपनी विदेश में जो कंपनी है उन्हीं को बेच देते हैं, तो गवर्नमेंट इनको भी इनडायरेक्टली इसमें कवर कर लेती है। तो अगर आप विदेशी हैं, आपने इंडिया में कोई सिक्योरिटी खरीद रखी है और विदेश में भी अगर आप उन सिक्योरिटीज को बेचोगे तो वो भी हमारे यहाँ पर टैक्स हो जाएगी। ओके, और बाकी ज़्यादा गहराई में नहीं जाते, आगे बढ़ते हैं। एक और उन्होंने क्लॉज ऐड किया, यूनिट लिंक इंश्योरेंस प्लान। हमारे यहाँ पर ना एक लाइफ इंश्योरेंस होती है, वो सिंपल होती है, लेकिन आजकल प्राइवेट बैंक्स, प्राइवेट कंपनीज ने ना इंश्योरेंस पॉलिसीज के अगेंस्ट भी यूनिट्स बना दिए हैं। वो कह रहे हैं कि आपकी इंश्योरेंस पॉलिसी का हम कुछ पैसा शेयर मार्केट में लगाएँगे, शेयर मार्केट ग्रो होगी तो आपकी जो पॉलिसी है ना उसकी भी वैल्यू ग्रो होगी। तो अगर आपके पास कोई यूनिट लिंक इंश्योरेंस प्लान है जो कि आपने इस डेट के बाद आपको दिया गया था, और वो वैसे तो इंश्योरेंस एग्जेम्प्ट होती है, लेकिन वो इंश्योरेंस ऐसी है जो कि टेन टेन डी में एग्जेम्प्ट नहीं है। क्यों एग्जेम्प्ट नहीं है? इसलिए एग्जेम्प्ट नहीं है क्योंकि उसका प्रीमियम या तो आप साल भर में दो लाख पचास हजार रुपए से ज्यादा भरते हो, या फिर आपने कई सारी पॉलिसी ले रखी है और उन सब का टोटल प्रीमियम आप दो लाख पचास हजार रुपए से ज्यादा भरते हो। तो ऐसी पॉलिसीज को गवर्नमेंट ने क्या किया, कैपिटल एसेट की परिभाषा में ले लिया कि ताकि ये जब मैच्योर होंगी तो इनसे जो प्रॉफिट होगा वो टैक्स हो जाएगा। ठीक है, अब आपको बताता हूं आपके लिए जो मेन पॉइंट है, आपके लिए जो मेन पॉइंट है वो तो आपको समझने वाला था पॉइंट नंबर ये, ठीक है, ये आपके लिए सिंपल लैंग्वेज में कहूं तो ये आपके काम का था। उसके बाद पॉइंट नंबर बी थोड़े से एडवांस लेवल के हैं कि विदेशी हैं, आपके पास इंडिया की सिक्योरिटीज है तो वो भी कैपिटल एसेट है, बेचेंगे तो इंडिया को टैक्स दे देना। आपके पास कोई इंश्योरेंस पॉलिसी है जिसे गवर्नमेंट कह रही है कि हम टेन टेन डी में एग्जेम्पशन नहीं दे रहे हैं, तो वो भी आपकी कैपिटल एसेट की डेफिनेशन में कवर होगी। ठीक है सर।
अब थोड़ी सी एक दो बेसिक बातें हैं वो समझ लीजिए। गवर्नमेंट कह रही है कि पुराने जमाने में क्या होता था कि लोग चांदी के बर्तनों में खाना खाते थे, तो चांदी के बर्तन हो गए और चांदी एक प्रेशियस मेटल है, तो क्या चांदी के बर्तन कैपिटल एसेट हैं या नहीं है? तो गवर्नमेंट कह रही है कि चांदी के बर्तन अगर घर में रखे हैं तो वो कैपिटल एसेट नहीं है। Silver utensils belonging to assessee which are used in the kitchen or in the dining room are for personal use, hence treated as personal effect and are not capital asset. ये मैं शायद लिखना भूल गया हूं, वो पर्सनल इफेक्ट है और वो कैपिटल एसेट नहीं है, ठीक है, वो कैपिटल एसेट नहीं है। लेकिन सर हमने चांदी की ईंटें खरीद रखी हैं या हमारे पास चांदी या सोने के सिक्के हैं, सोवेरियंस हैं, या हम पूजा के वक्त ना अपने घर में मंदिर में से कुछ चांदी की चीजें निकालते हैं, ये सभी चीजें पर्सनल इफेक्ट नहीं होती, ये कैपिटल एसेट होती हैं। सर हम तो राजाओं महाराजाओं के खानदान से हैं, हम चांदी के बर्तन में खाना नहीं खाते, हम तो सोने के बर्तन में खाना खाते हैं। तो गवर्नमेंट का ये मानना है कि सोने के बर्तन में तो राजा भी खाना नहीं खाते थे, वो भी चांदी के बर्तन में खाते थे, इसलिए चांदी की को, सोने की कोई भी आइटम हो, चाहे बर्तन भी क्यों ना हो, वो कैपिटल एसेट है। तो गवर्नमेंट ने कस्टमरी देखा कि लोग चांदी के बर्तन घर में इस्तेमाल करते थे, इसलिए गवर्नमेंट कोर्ट ने एक्सेप्ट कर लिया कि चलो सिल्वर यूटेंसिल्स को पर्सनल इफेक्ट माना जा सकता है, लेकिन गोल्ड के बर्तनों को पर्सनल इफेक्ट नहीं माना जा सकता। चलिए अब सर हमारे पास कैपिटल एसेट दो तरीके के होंगे, एक तो होंगे लॉन्ग टर्म और एक होंगे शॉर्ट टर्म। गवर्नमेंट ने डिफाइन किया गगन, ये भी जानना जरूरी होगा कैपिटल गेन निकालते हुए कि जिस कैपिटल एसेट को आपने ट्रांसफर किया है उसका नेचर मतलब पीरियड ऑफ होल्डिंग के हिसाब से वो लॉन्ग टर्म था या वो शॉर्ट टर्म था। अगर आपने उस कैपिटल एसेट को लंबे समय से अपने पास रखा हुआ है तो वो लॉन्ग टर्म है, और अगर आपने थोड़े समय तक अपने पास रखा है तो वो शॉर्ट टर्म है।
तो लॉन्ग टर्म क्या है? लॉन्ग टर्म वो है जो कि शॉर्ट टर्म नहीं है। लॉन्ग टर्म वो है जो कि शॉर्ट टर्म नहीं है। और शॉर्ट टर्म क्या है? तो वो कह रहे कि शॉर्ट टर्म एक पीरियड है जो हम डिफाइन कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट ने शॉर्ट टर्म के तीन पीरियड डिफाइन किए हैं। कुछ आइटम्स के लिए गवर्नमेंट ने 12 मंथ का पीरियड डिसाइड किया कि अगर ये Capital Asset आपने 12 महीने तक अपने पास रखा है तो शॉर्ट टर्म है, 12 महीने से ज्यादा हेल्ड कर लिया है तो वो लॉन्ग टर्म हो जाएगा। कुछ आर्टिकल्स पर गवर्नमेंट ने 24 मंथ का पीरियड लगाया कि अगर 24 मंथ तक ये आपने एसेट हेल्ड किया तो शॉर्ट टर्म है, उसके बियॉन्ड हो गया तो लॉन्ग टर्म है। और कुछ पर आप गवर्नमेंट ने 36 मंथ लगाया। अब सर इसकी जरूरत क्या थी? कोई भी आर्टिकल जब लॉन्ग टर्म में चला जाएगा तो उसमें टैक्स कम लगेगा। कोई भी आर्टिकल लॉन्ग टर्म में जाएगा तो उसमें टैक्स कम लगेगा, और अगर वो शॉर्ट टर्म के अंदर जाएगा यानी शॉर्ट टर्म में ही सेल कर दिया जाएगा तो उस पर टैक्स ज्यादा लगेगा। इसलिए गवर्नमेंट ने इस टाइम पीरियड को बनाया है और आगे चल के आप समझेंगे। अभी आपने फोकस रखना है किन के लिए 12 मंथ है, किन के लिए 24 मंथ है, किन के लिए 36 मंथ है। जो 12 24 में नहीं आएँगे उन सब के लिए 36 मंथ होगा। तो गवर्नमेंट ने 12 और 24 किन के लिए है वो बताया। गवर्नमेंट ने कहा अगर आपके पास कोई सिक्योरिटी है, मतलब आपके पास किसी कंपनी के शेयर और डिबेंचर है और वो लिस्टेड इन स्टॉक एक्सचेंज है, यानी आपके पास लिस्टेड शेयर है। जनरली शेयर में हम इक्विटी की बात करते हैं, हालाँकि प्रेफरेंस भी होते हैं, वो भी कवर्ड हैं, लेकिन प्रेफरेंस शेयर्स ना बेकार होते हैं, ज्यादातर बातें इक्विटी शेयर्स की होती हैं। तो अगर आपने किसी कंपनी के इक्विटी शेयर्स खरीदे हैं स्टॉक एक्सचेंज से, तो अगर आप उन्हें 12 महीने तक रखते हैं, उससे 12 महीने में बेच देंगे तो वो शॉर्ट टर्म हो जाएगा, 12 महीने के बाद बेचेंगे तो वो लॉन्ग टर्म हो जाएगा। सर मेरे पास शेयर हैं लेकिन लिस्टेड नहीं है, अनलिस्टेड है, तो 24 मंथ है। अब आप देखेंगे कि मैं आपसे पूछूँ कि आपने शेयर खरीदने हैं, कहां से खरीदोगे? तो सर स्टॉक एक्सचेंज से खरीदेंगे। स्टॉक एक्सचेंज में कौन सा शेयर खरीदोगे? जो लिस्टेड होगा। तो वैसे प्रैक्टिकली लिस्टेड शेयर्स की बात ही ज्यादा होती है, तो 12 मंथ का पीरियड होता है, बट थ्योरेटिकली अनलिस्टेड शेयर्स भी एग्जिस्ट कर सकते हैं, तो उन्होंने अनलिस्टेड शेयर्स के बारे में लिखा। दूसरा, आपके पास कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी है, लैंड, बिल्डिंग, इन सब के लिए गवर्नमेंट ने पीरियड डिसाइड किया 24 मंथ्स। यानी अगर आपने कोई हाउस प्रॉपर्टी खरीदी है और 2 साल के अंदर अंदर आप ट्रांसफर कर दोगे तो शॉर्ट टर्म है, और 2 साल से ज्यादा पीरियड हो जाएगा तो लॉन्ग टर्म हो जाएगा। और लॉन्ग टर्म होने का फायदा यह है कि अगर लॉन्ग टर्म रख करके आपने बेचा, 2 साल के बाद बेचा, तो टैक्स आपको कम देना पड़ेगा।
अच्छा, जैसे आजकल म्यूचुअल फंड्स का लोग बहुत क्रेज है, mutual fund, mutual fund, mutual fund, तो म्यूचुअल फंड में यूनिट्स होते हैं। तो यूनिट्स हैं आपके पास ऐसे म्यूचुअल फंड के जो कि इक्विटी ओरिएंटेड है। इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड वो होता है जिस म्यूचुअल फंड की 65% या उससे ज्यादा फंड इक्विटी शेयर में लगते हैं और बाकी के जो मनी है वो चाहे डिबेंचर में लगाएँ या किसी और सिक्योरिटी में लगाएँ, उन्हें बोलते हैं equity oriented mutual fund. Zero coupon bonds. Zero coupon bond का मतलब होता है कि कुछ बॉन्ड, बॉन्ड मतलब जस्ट लाइक डिबेंचर्स, जो कंपनी लोन लेती है वो डिबेंचर्स की जगह कई बार बॉन्ड इशू कर देती है और वो कहती है ये बॉन्ड हम आपको बहुत सस्ते रेट पर इशू कर देते हैं क्योंकि हम इसके ऊपर इंटरेस्ट नहीं देंगे। ऐसा वो कंपनी करती है जो कंस्ट्रक्शन का काम कर रही होती है, जिनके पास रेवेन्यू नहीं होता। वो कहती है कि हम एक प्रोजेक्ट बना रहे हैं, प्रोजेक्ट बनाने में 10-15 साल का पीरियड लग जाएगा, तो आज आप हमें थोड़े से पैसे दे दो, हम 15 साल बाद आपको बहुत पैसे देंगे, बीच में ब्याज नहीं दे पाएँगे। ये जीरो कूपन बॉन्ड्स होते हैं। इनके लिए 12 मंथ का पीरियड डिसाइड किया गया। लैंड बिल्डिंग अनलिस्टेड शेयर्स के लिए 24 मंथ का पीरियड डिसाइड किया गया। और जो इन दोनों में नहीं आ रहे, जैसे गोल्ड नहीं आ रहा, ज्वेलरी नहीं आ रही ना, पेंटिंग, ड्राइंग, स्कल्पचर्स, वो भी तो कैपिटल एसेट है, इसमें नहीं आ रहे, तो उनका पीरियड 36 मंथ काउंट होगा। यानी आपने कोई पेंटिंग खरीदी थी, अगर 36 मंथ के बाद बेचोगे तो गवर्नमेंट कहेगी ये कैपिटल एसेट लॉन्ग टर्म में चला गया है, अब हम बताएँगे कि इस पे टैक्स कम लगेगा। और अगर 36 मंथ से पहले बेच दिया तो शॉर्ट टर्म है, टैक्स थोड़ा ज्यादा लगेगा। ठीक है, तो आज यहीं रुकते हैं। एक बात पढ़ लेना कि 12 मंथ भी शॉर्ट टर्म में आता है, 24 मंथ भी शॉर्ट टर्म में आता है, 36 मंथ भी शॉर्ट टर्म में आता है। यानी कि अगर लिस्टेड इक्विटी शेयर पूरे 12 महीने पर बेच दिया तो शॉर्ट टर्म है, 12 से ज्यादा होने पे लॉन्ग टर्म होता है। ठीक है, खैर आज की क्लास में आपने रिवाइज करना है what is the meaning of capital asset, आसान है। दूसरा जरूर पढ़ लेना what is the meaning of rural agriculture land, ये आपकी लेवल अलग लेवल की नॉलेज जाएगी। और तीसरा टाइम पीरियड, किसका 12 मंथ है, किसका 24 है, किसका 36 है। वैसे कैपिटल एसेट में मेन होता है लैंड बिल्डिंग 24 मंथ और लिस्टेड इक्विटी शेयर्स 12 मंथ। ठीक है, बाकी चीजें कम यूज होती हैं। और सर गोल्ड ज्वेलरी ये सब वगैरह उनका 36 मंथ। तो सर ये 12, 24, 36 क्या है? अगर इतने पीरियड तक रखा हुआ है तो शॉर्ट टर्म है, इतने पीरियड के बाद है तो लॉन्ग टर्म है। सर ऐसा क्यों कॉम्प्लिकेशन की सरकार ने, वो आगे चल के पढ़ोगे कि लॉन्ग टर्म में टैक्स सेविंग होती है। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। आज हमने आपको थ्योरी का बेस तैयार करवा दिया, नेक्स्ट क्लास में हम प्रैक्टिकल बेस की तरफ प्रोसीड करेंगे। Tata, bye bye, see you.